किसान भाइयों, बहुत सारे किसानों के सवाल आ रहे थे कि गन्ने के खेत में अगर खीरे लगावें तो उसके बेड नालियाँ कैसे बनावें। तो आज हम आपको दिखावेंगे नालियाँ कैसे बनाई जाती हैं। ये देखिए यहाँ पे किसान भाइयों, ये दो खूड़ हैं, ये दो खूड़ हैं और इस बीच के खूड़ की मिट्टी उठा के इधर लगा दी गई और एक साइड में इधर लगा दी गई, तो ये बन गई नाली। और ये यहाँ पे तीन खूड़ हैं, ये फावले से आँट दिए जाएंगे या पैर से आँट दिए जाएंगे और इधर की मिट्टी इधर लगा दी और इधर की इधर लगा दी। तो किसान भाइयों, अगर आपको भी गन्ने के साथ में खीरे लगाने तो इसी तरीके से अपनी लाइन बनानी है आपको। ये देखो किसान भाइयों, तीस इंच पे ये खूड़ है और हम आज पहुँचे हैं अकबर मुखिया जी के खेत में। इनसे आपको जानकारी दिवाएंगे कि इसमें आपने क्या क्या डाला। मुखिया जी बताओ किसान भाइयों को इसमें आपने बुआई में क्या क्या डाला।
हमने इसके अंदर 10 किलो डीएपी और लगभग एक से डेढ़ किलो का रिजेंट डाला और इसमें जो है हमने सल्फर लगाया लगभग एक से डेढ़ किलो प्रति बीघा। और जी इसमें हमने जो है हाँ पोटास भी डाली,
भी डाली होगी और फंगस वंगस के लिए सल्फर वगैरह।
फंग हाँ सल्फर भी डाला है जी और थाईमैक्स।
अच्छा मुखिया जी, बहुत सारे किसान बूझना चाह रहे थे कि इसमें आमदनी कितने रुपए बीघा हो जाता है खीरे में,
लगभग लगभग कम से कम बीस हज़ार रुपये प्रति बीघा की इसकी आमदन हो जाती है कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी कोई पता नहीं, तीस पैंतीस और चालीस हज़ार इसके आसपास भी हो सकती है।
और गन्ना क्या एवरेज दे दे?
गन्ना आपका सत्तर अस्सी क्विंटल मिनी, अधिक से अधिक सौ सौ के आसपास भी आपका गन्ना इसमें आ सकता है।
तो किसान भाइयों को क्या कहना चाहोगे, खेती करें या ना करें, मुनाफे की है या कैसी है, सह फसली करनी चाहिए या नहीं?
करनी चाहिए, ज़रूर करनी चाहिए। इससे आपका जो है विकास होगा और इससे आपको आर्थिक स्थिति मजबूत करने का एक, एक कार्य मिलेगा। और।
और मैं आपको एक बार और दिखा दूं कि किस तरीके से नालियाँ बनाई जा, जिससे कि आपको आसानी हो इन्हें बनाने में। ये मैंने फ्रंट से दिखाया आपको, मैं पीछे से भी दिखा दूं। ये बोए हुए खूड हैं ये देखो, और ये बीच की जो डोली है, ये बीच की डोली इधर की कुछ मट्टी इधर लग जाएगी और कुछ इधर लग जाएगी, तो ये इस तरीके से नाली बन जाएगी। ये देखो, ये लगा रहे हैं ना, ये इस तरीके से पानी का खाल बन जाएगा, नाली बन जाएगी। ये हमारा बेड हो गया, एक एक लाइन बेड की हमारे ये होगी, एक लाइन ये होगी, इन पे खीरे लगाए जाएंगे। तो किसान भाइयों, बहुत ही मुनाफे की खेती है, सभी किसानों को सहफसली करनी चाहिए। यहाँ पे बेल फैल लेंगी, ये पट्टा हो गया, इधर से दिखाऊं मैं आपको, ये पट्टा हो गया। ये अभी खूड़ चमक रहा है, इसे आंट देंगे पैरों से। इधर तैयार है, वो दिखा दूं मैं आपको। ये देखो, ये तो नाली होगी जिसमें पानी आवेगा। ये डोली है, इस पे खीरे लगेंगे और इस पे लगेंगे, और इसकी जो बेल है इसमें चलेंगी। ये तीन खूड़ का है और वो दो खूड़ का है। पट्टा जो है वो तीन खूड़ का है। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। जय जवान जय किसान।